केंद्रिय मंत्री मंडल में शामिल होने के बाद जद्यू के पुर्वरास्टिय अध्यक्ष आरसीपी सिंग आज पहली बार पटना पहुँचने वाले हैं आरसीपी सिंग के स्वागत के कारिक्रम की पहले से ही घोशना हो चुकी है और उनके स्वागत के लिए पटना में आज तयारी भी देखी जा रही है आरसीपी सिंग दोपहर बारा बजे तक पटना पहुँच जाएंगे एयरपोर्ट से लेकर प्रदेश कार्याले तक आज उनके काफिले का जगजग स्वागत किया जाएगा पटना की हर सड़क पर आरसीपी सिंग के स्वागत वाले पोस्टर और होडिंग लगे हुए है पटना की सड़के इस वक्त आरसीपी सिंग के पोस्टर से पट चुके हैं धोल बाजे से लेकर फूलों की बारिश तक का इंतिजाम समर्थकों ने कर रखा है आपको बता दे कि आरसीपी सिंग के स्वागत के लिए पिछले 10 दिनों से ही पटना में जबरदस तरीके से तयारियां चल रही हैं इससे पहले आपको बता दे कि जनतादल युनाइटेट के रास्टी अध्यक्ष बनने के बाद ललन सिंग जब 6 अगस्त को पटना पहुँचे थे उसी दिन ये तैय हो गया था कि आरसीपी सिंग का भी पटना पहुँचने पर भव्य तरीके से स्वागत किया जाएगा आरसीपी सिंग और ललन सिंग के स्वागत को लेकर कई बड़ी तैयारियां भी देखी गई आरसीपी सिंग और ललन सिंग के स्वागत को लेकर पाटी के लोग पहले से ही तैयारी कर रहे थे मालुम हो कि संगठन में शामिल आर्सीपी सिंग के करीबी नेताओं ने स्वागत का बीड़ा उठा रखा है इसके लिए हर जिले से पाटी के नेताओं और कारेकरताओं को भी लाया जा रहा है दावा किया जा रहा है कि आर्सीपी सिंग जब आज पटना पहुचेंगे तो उनकी स्वागत में जितनी भी ललन सिंग की स्वागत करने के लिए लोग पहुचे थे उससे भी कहीं ज्यादा देखने को मिलेगी आपको बता दे कि इसी बीच बिहार सरकार की मंत्री शीला मंडल भी बैंड बाजे के साथ आर्सीपी सिंग का स्वागत करने के पहुच चुकी है